Hello viewers and welcome back to DM Bhatt Group Tuition, a place for all the rankers. तो आज हम लोग कर रहे हैं GSEB board से यूनिट नंबर थ्री जिसका नाम है points of view semester two का। यहाँ पे सबसे पहले हमें एक्टिविटी नंबर वन दी गई है। हाँ, अगर आप मेरा यूनिट नंबर टू का एक्सप्लेनेशन और यूनिट नंबर वन का एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर की गई की हुई है, तो अगर आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं एक्टिविटी नंबर वन से यूनिट थ्री की। Read the following newspaper article from the Jalandhar news. तो यहाँ पे हमें एक न्यूज़पेपर आर्टिकल दिया हुआ है, जलंधर का एक न्यूज़पेपर आर्टिकल दिया हुआ है हमें, और हमें इस आर्टिकल को रीड करना है। Chaos reigns as traffic rules are ignored by Jatin Singh. तो यहाँ पे जतिन सिंह नाम के एक व्यक्ति ने एक आर्टिकल लिखा है और उसमें बोला गया है कि एक बहुत ही केओटिक सिचुएशन बन जाती है जब जो ट्रैफिक रूल्स है वो इग्नोर किया किए जाते हैं तब। जलंधर जनवरी 19, यानी कि जलंधर में जनवरी 19 की डेट थी। Here orders are made to ignore and rules are made to forget. तो यहाँ पे बोला गया है कि यहाँ पे ऑर्डर्स तो पास होते हैं पर सभी लोग उसको इग्नोर ही करते हैं, यानी कि कोई भी उन ऑर्डर्स को, कोई भी उन जो रूल्स है उनको अपनाता नहीं है। Callous disregard for public inconvenience on the part of the Municipal Corporation, Jalandhar MCJ, and indifference on the part of the traffic police is just the beginning of the problem that results in a chaotic traffic situation in the city. तो यहाँ पर सबसे हमें, सबसे पहले हमें कैलस नाम का वर्ड दिया गया है। तो कैलस का मतलब होता है कोई भी चीज़ अगर बहुत ज़्यादा कठोर होती है, कोई भी चीज़ अगर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट होती है तो उसी को हम कैलस बोलते हैं। डिसअग्रीड दिया गया है, कैलस डिसअग्रीड। डिसअग्रीड का मतलब होता है किसी भी चीज़ से असहमत होना। तो यानी कि यहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसा बोला गया है कि बहुत ही स्ट्रिक्ट रूल्स है, इसी के कारण लोग जो है इन इन रूल्स से असहमत है, यानी कि लोग इन रूल्स को अपना नहीं रहे हैं। For public inconvenience, public in rules को इसलिए नहीं अपना रही है क्योंकि इन रूल्स के कारण उनको इनकन्वीनियंस महसूस होती है, उन्हें ये रूल्स असुविधाजनक लगते हैं। आगे बढ़ते हैं। On the part of the municipal corporation Jalandhar MCJ, तो यानी कि यहाँ पे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की बात की गई है, जो जलंधर की म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है एमसीजे, जैसे कि यहाँ पे भी आप देखोगे तो एएमसी है, ठीक है, अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, तो वहाँ पे जलंधर में है municipal corporation Jalandhar, okay. And indifference on the part of the traffic police is just the beginning of the problem. Indifference का मतलब होता है उदासीनता, ओके, कि इनडिफरेंस यानी कि कहीं पे डिफरेंस नहीं है, ठीक है, कोई लेवल में बात नहीं हो रही, तो उसी को हम उदासीनता बोलते हैं। तो यानी कि इन्हीं सब चीज़ों के कारण क्या हो रहा है कि एक बहुत ही ज़्यादा केओटिक ट्रैफिक सिचुएशन जो है वो क्रिएट हो रही है, बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है, बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक जाम्स हो रहे हैं, तो ये सब चीज़ों के कारण बहुत ही ज़्यादा गंभीर परिस्थिति वहाँ पे बन जाती है।
In 2006, the MC passed orders banning the parking of scooters and four-wheelers along the tri-junction in front of its office. यहाँ पे हुआ क्या कि 2006 का जो ईयर था उसमें म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने ऑर्डर्स पास किए कि जिसमें ऑर्डर्स ये थे कि parking of scooters and four wheelers, यानी कि जो स्कूटर्स है और फोर व्हीलर जो है वो पार्क हम नहीं कर सकते। कहाँ पार्क नहीं कर सकते? तो जो जंक्शन है फ्रंट ऑफ द ऑफिस का, वहाँ पे आप स्कूटर्स और फोर व्हीलर्स पार्क नहीं कर सकते और इस पे उन पार्किंग्स पे उन्होंने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने बैन लगा के रखा था। But the road leading from PNB Chowk to Jyoti Chowk is still today overcrowded with randomly parked vehicles. पर अब तक जो रोड है जो पीएनबी चौक से ज्योति चौक तक जाता है वो अभी तक ओवरक्राउडेड है, यानी कि अभी तक वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक जाम होता है। अभी तक वहाँ पे बहुत ही सारे लोग एक साथ इकट्ठा हो जाते हैं, रैंडमली वो लोग वहाँ पर आके कहीं पे भी अपने व्हीकल्स जो है वो पार्क कर लेते हैं। An official from the municipal corporation said we have done our part. तो यहाँ पे बोला गया है कि एक ऑफिशियल जो है, एक ऑफिसर जो है म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का, उन्होंने बोला कि हमने हमारा जो जॉब है, हमने हमारा जो पार्ट है वो कंप्लीट कर लिया है। We passed the orders properly, it's not our job to police the streets. उन्होंने बोला, जो ऑफिशियल थे जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने, उन्होंने बोला कि हमने रूल्स तो पास कर लिए हैं पर वो प्रॉपरली फॉलो हो रहे हैं या नहीं हो रहे वो हमारा काम नहीं है, वो जो ट्रैफिक पुलिस है उन उनके देखने का काम है, ठीक है। हमारा काम नहीं है कि हम सड़कों पर जाए और हम पुलिस करें स्ट्रीट्स को, हम जाके स्ट्रीट्स को देखें। Even though years have elapsed since the delivery of the MCJ orders, we can see no visible efforts to correct the problem. It looks as if the orders were passed only to complete the official formalities and not for implementation. अब यहाँ पे ये बोला गया है कि बहुत साल आए और बहुत साल चले भी गए, पर अभी तक जो M C M, M C J ने जो ऑर्डर्स दिए थे वो भी बहुत सारी बार पास हो चुके हैं, पर अब तक हमें कोई भी एफर्ट्स ऐसे दिखे नहीं है कि जिससे ये केओटिक ट्रैफिक सिचुएशन जो है उसका हल बाहर आके सबको फ़ायदा दे सके। It looks as if the orders were passed only to complete the official formalities and not for implementation. यहाँ पे तो ऐसा ही दिख रहा है कि ये जो रूल्स, जो ऑर्डर्स जो थे वो पास किए गए थे सिर्फ और सिर्फ जो ऑफिसर्स की फॉर्मेलिटी, ऑफिशियल फॉर्मेलिटीज़ है उसी के लिए, नॉट फॉर इम्प्लीमेंटेशन, यानी कि वो किसी के हित के लिए बनाए नहीं गए थे, ऐसा बोला गया है। The MC originally built a parking zone for the public by taking over some land from the Nehru Garden area, but use of the zone is mostly limited to employees of the corporation and a few nearby banks. तो यहाँ पे बोला गया है कि जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन थी जलंधर की, उन्होंने एक पार्किंग जोन भी बनाया था पब्लिक के लिए, और उन्होंने कुछ लैंड भी ली थी नेहरू गार्डन एरिया से, पर उस जोन का अब यूज़ एम्प्लॉयज़ के द्वारा हो, होने लगा है। जो एम्प्लॉयज़ है वो एमसी के जो मतलब म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के जो जो भी एम्प्लॉयज़ है वो अपने व्हीकल्स वहाँ पे पास पार्क कर देते हैं। फिर जो नियर बाय बैंक्स है वो लोग भी अपने जो व्हीकल्स है, जो टू व्हीलर्स या फोर व्हीलर्स है, वो वहाँ पे जाके पार्क कर देते हैं। When the Tribune visited the parking area, there were just 15 cars and around 30 scooters parked. तो यहाँ पे जो ट्रिब्यून थे वो उन्होंने जब पार्किंग एरिया को विजिट किया तो उन्होंने देखा कि वहाँ पे सिर्फ 15 कार्स थी और अराउंड 30 स्कूटर्स ही थे। Most of which belong to these employees. और उन्होंने देखा कि ये जो सारे जो स्कूटर्स और कार्स थे उसमें से मोस्ट ऑफ जो व्हीकल्स थे वो एम्प्लॉयज़ को ही बिलोंग करते थे। At the same time there were long queues of vehicle parked along the sides of roads. पर उसी साइड पे उन्होंने देखा कि वहाँ पे लॉन्ग लॉन्ग लाइन थी व्हीकल्स की और वहाँ पे स्ट्रीट्स पे व्हीकल्स इधर उधर इधर
Vehicles on the road were parked in a haphazard manner, blocking the flow of traffic. तो यानी कि यहाँ पे बोला गया है कि जो भी व्हीकल्स थे वहाँ पे, जो भी वाहन जो पड़े हुए थे वो बहुत ही हैफेजार्ड तरीके से, बहुत ही इनअप्रोप्रिएट तरीके से पार्क किए गए थे, जिससे कि जो जो ट्रैफिक था वो बहुत ही ज़्यादा जाम हो रहा था। The only no parking signs we found were in hidden corners. और जो नो पार्किंग जो साइंस थे वो भी छिपे हुए थे उन व्हीकल्स के पीछे। नो पार्किंग का बोर्ड था फिर भी लोग उन नो पार्किंग के बोर्ड के आगे ही पार्किंग कर देते थे, तो इसके लिए नो पार्किंग का साइन बोर्ड बहुत ही छिपा हुआ, यानी कि किसी को दिखता ही नहीं था। The busy area is famous for big chemist shops, bakeries, road side eateries and shoe shops. तो यानी कि यहाँ पे बोला गया है कि जो वो रोड था वो बहुत ही ज़्यादा बिजी एरिया था और वो फेमस था बिग बिग केमिस्ट शॉप्स के लिए, फिर जो बेकरी होती है उसके लिए, रोड साइड ईटरीज यानी कि जो खाने की जो जगह होती है उनके लिए, और शू शॉप्स यानी कि शू शॉप्स यानी जो जहाँ से आप जूते चप्पल खरीदते हो, तो उन सब चीज़ों के लिए वो जो एरिया था वो बहुत ही ज़्यादा फेमस था। Rainak Bazaar and Dilkusha market with their narrow lanes and heavy vehicular flow have turned into a nightmare for shoppers. तो अब यहाँ पे दो जगह का नाम दिया गया है, एक तो है रैनक बाज़ार और दू, दूसरा है दिलकुशा मार्केट। तो यानी कि वो जो दो मार्केट है उनके जो रास्ते हैं वो बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं, यानी कि बहुत ही ज़्यादा नैरो है, एकदम ऐसे सिकुड़े हुए रास्ते हैं। तो उस उन जो छोटे छोटे रास्ते हैं वो बहुत ही ज़्यादा जो नैरो रास्ते हैं वहाँ बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक जाम होता है, जो व्हीकल्स होते हैं वो अच्छे से पास भी नहीं हो पाते। तो इसी की वजह से ये जो चीज़ है, ये जो रोड है वो बहुत ही ज़्यादा ब्लॉक्ड रहता है और इसीलिए जो शॉपर्स है वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं इन सब चीज़ों।
But the traffic police blame this nightmare on these same shoppers. They claim that when a parking area was constructed on a build operate transfer basis in August 2006, the public failed to utilize it. तो अब यहाँ पे बोला गया है कि जो ट्रैफिक पुलिस है जलंधर की, वो ऐसा बोल रही है कि जो शॉपर्स जो है उन्होंने ही, उनका ही योगदान है इस ट्रैफिक जाम के लिए। उन्होंने बोला कि एक पार्किंग जोन भी कंस्ट्रक्ट किया गया था अगस्त 2006 में, पर जो पब्लिक थी उन्होंने उसका यूज़ ही नहीं किया। People here do not abide by the rules. These same people would never run traffic signal abroad, but here they need a constant supervision which is impossible, said the traffic police officer. तो यानी कि यहाँ पे अब एक पुलिस ऑफिसर की बात की गई है। एक पुलिस ऑफिसर ने ऐसा किया कि इंडिया में पीपल पीपल जो है, कॉमन पीपल, वो लोग रूल्स को मानते ही नहीं हैं। अगर ये सेम पीपल अमेरिका या किसी भी अब्रॉड वाले देश में जाएँगे तो वो लोग वहाँ पर तो रूल्स और रेगुलेशन से रहेंगे, पर इंडिया में उनको कांस्टेंट सुपरविजन चाहिए। तो ये बात बिल्कुल गलत है। मतलब पीपल को, जो कॉमन पीपल है, जो कॉमन लोग हैं, उनको भी समझना चाहिए कि यहाँ पे कोई आपके ऊपर कांस्टेंट सुपरविजन नहीं रख सकता। आपको खुद ही ट्रैफिक सिग्नल रेड है तो रुक जाना है, ग्रीन है तो जाना है। पर अगर यही सेम पीपल अगर अब्रॉड में जाएँगे तो अब्रॉड में वो लोग सारे रूल्स फॉलो करेंगे, पर इंडिया में क्यों नहीं? तो ऐसा एक पुलिस ऑफिसर ने कहा। But the people who frequent some of the city's oldest bazaars in the area have their own justification. A passing student told this reporter, the authorities charge too much for parking. तो यानी कि यहाँ पे बोला गया है कि वो लोग खुद का ही जस्टिफिकेशन देते हैं, खुद के ही स्टेटमेंट देते हैं। तो एक पासिंग जो स्टूडेंट था, एक पासिंग विद्यार्थी था, उसने एक रिपोर्टर को बोला कि ये अथॉरिटीज़ जो है, जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के जो एम्प्लॉयज़ है, वो बहुत ही ज़्यादा चार्ज लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा पैसे लेते हैं पार्किंग के लिए, इसलिए हम लोग उनके पार्किंग में अपने व्हीकल्स पार्क नहीं करते और हम लोग कहीं पर भी अपने व्हीकल्स पार्क कर लेते हैं। Who will pay 25 bucks for only 15 to 20 minutes? वो जो स्टूडेंट है वो बोलता है, वो जो विद्यार्थी है वो बोलता है कि कौन 25 बक्स को जो है यूज़ कर देगा सिर्फ 15 से 20 मिनट के लिए। If you just want to guzzle a tomato soup and have a quick bite at the tikki corner, you shouldn't have to pay so much. यहाँ पे बोला गया है, वो विद्यार्थी बोलता है, उसकी बात भी सही है, वो बोल रहा है कि मुझे तो सिर्फ, अ, एक दो चीज़ें खाने के लिए रुकना था, बस मैं एक टिक्की खाना चाहता था, एक टोमेटो सूप के लिए रुकना चाहता था, तो उसके लिए उन, उस 10 मिनट के लिए मैं थोड़ी ना कोई 25 बक्स निकाल के दे दूंगा। With the shop, with the shoppers flouting traffic at parking rules and the authorities and police indifferent to the problem, the situation is doomed, doomed to chaos.
तो यहाँ पे लास्ट लाइन में बोला गया है कि बहुत ही ज़्यादा केओटिक सिचुएशन, बहुत ही ज़्यादा गंभीर परिस्थिति वहाँ पे बन के आगे आती है। कुछ कुछ जो शॉपकीपर्स हैं वो लोग मानते नहीं हैं और अपने व्हीकल्स इधर उधर पार्क कर देते हैं। तो इसी के साथ ये जो चैप्टर जो है हमारा पॉइंट्स ऑफ व्यू, उसकी एक्टिविटी नंबर जो वन है वो हमने कंप्लीट चैप्टर में, इस एक्टिविटी नंबर वन में हमें इन शॉर्ट में यही बोला गया है कि जो लोग हैं वो लोग ना ही ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करते हैं, ना ही कुछ ट्रैफिक पुलिसमैन की बातें सुनते हैं।
तो यानी कि इस
पर अगर यही लोग अब्रॉड जाएंगे तो वो लोग सारे रूल्स फॉलो करेंगे। तो बस इसी से हमें यही सीख मिलती है कि हमें अच्छे से सारे रूल्स को ओबे करना चाहिए। जो भी हमें ट्रैफिक पुलिसमैन बताते हैं उनको भी हमें अच्छे से ओबे करना चाहिए और एक अच्छे सिटीज़न के जैसे हमें सारे काम करने चाहिए। तो चलिए।
तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इन्हें शेयर कर दीजिएगा। तो सिर्फ आज के लिए इतना ही, और दूसरी टाइम आऊँगी तो आपके लिए यूनिट नंबर फोर की वीडियो लेके आऊँगी और इसके आगे यूनिट नंबर थ्री की एक पोएम है उसका भी वीडियो मैं आपको जल्द ही जल्द दे दूँगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे, बाय बाय।